नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या समाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand स्थानीय नीति को 2002 में हाई कोर्ट ने किया था निरस्त। राज्य में 1932 के खतियान के आधार पर स्थानीय निवासी तय करने और 50 फीसदी से अधिक आरक्षण दिए जाने के Jharkhand सरकार के निर्णय को हाई कोर्ट ने वर्ष 2002 में ही असंवैधानिक करार दिया था। संवैधानिक पीठ ने कहा था कि सरकार की यह नीति आम लोगों के हित में नहीं है। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस वीके गुप्ता की अध्यक्षता वाली पाँच जजों की पीठ ने स्थानीय नीति को अगस्त 2002 में असंवैधानिक बताते हुए निरस्त कर दिया था। अदालत ने कहा था कि स्थानीय नीति के तहत राज्य में तृतीय या चतुर्थ वर्ग के पदों पर बाहरी व्यक्तियों को नियुक्ति से नहीं रोक सकते। सरकार इसमें स्थानीय लोगों को भाषा और रीति रिवाज के आधार पर प्राथमिकता दे सकती है। अदालत ने स्थानीय निवासी की परिभाषा को संविधान की धारा 14 और 16 का उल्लंघन बताया था। हालाँकि अदालत ने अपने आदेश में सरकार को इसकी छूट प्रदान की है कि सरकार चाहे तो फिर से स्थानीय निवासी को परिभाषित कर सकती है। स्थानीय नीति के फैसले से कांग्रेस खुश नहीं। Jharkhand कैबिनेट में बुधवार को 1932 के खतियान का प्रस्ताव पारित हो गया है। इसके साथ ही इसका समर्थन और विरोध दोनों ही शुरू हो गया है। सरकार में शामिल कांग्रेसी इस फैसले से खुश नजर नहीं आ रहे। झरिया विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह का कहना है कि यह सर्वमान्य फैसला नहीं है। उन्होंने कहा है कि यह फैसला न्यायालय में स्टैंड ही नहीं करेगा। विधायक पूर्णिमा नीरज सिंह ने कहा है कि स्थानीय सिर्फ वही नहीं जिसके पास 1932 का खतियान है, जो यहाँ रह रहा है वह भी स्थानीय है। आदिवासी तो 1932 के पहले से रहते आ रहे हैं, तो क्या उन्हें स्थानीय नहीं माना जाएगा? यह मात्र पॉलिटिकल मूव है और कुछ नहीं। वोट बैंक की राजनीति से निकलकर ऐसी नीति बनानी चाहिए जो सबके लिए मान्य हो। यह फैसला एक तरह से मौलिक अधिकारों का हनन भी है। Jharkhand के किसानों को 90 प्रतिशत अनुदान पर बीज। Jharkhand कैबिनेट ने तय किया है कि किसानों को 90 फीसदी अनुदान पर बीज दिया जाएगा। पहले 50 फीसदी अनुदान पर बीज बांटे जाते थे। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय मंडल अधिनियम के आधार पर Jharkhand में भी संशोधन को स्वीकृति दी गई है। इसके आधार पर मार्केटिंग बोर्ड में अध्यक्ष की नियुक्ति मनोनयन के आधार पर होगी। कोई भी जनप्रतिनिधि इसमें अध्यक्ष बन सकेंगे। मुख्यमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना के तहत विद्यालयों में अध्ययनरत बच्चों को पूरक पोषण में पाँच दिन अंडा, फल व दूध दिए जाएँगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पहले भी तैयार किया था स्थानीयता का ड्राफ्ट। Jharkhand की Hemant Soren सरकार ने कैबिनेट की बैठक में 1932 खतियान के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। इसके मुताबिक 1932 वाले लोग ही अब झारखंडी कहलाएँगे।
लेकिन आपको बता दें कि वर्ष 2014 में भी मुख्यमंत्री रहते हुए Hemant Soren ने स्थानीयता का ड्राफ्ट तैयार कराया था। ड्राफ्ट कमेटी का संयोजक राजेंद्र प्रसाद सिंह को बनाया गया था। श्री सिंह उस वक्त सरकार में मंत्री थे। कमेटी में मंत्री चंपई सोरेन, गीता श्री उरांव, सुदेश पासवान, बंधु तिर्की, लोबिन हेम्ब्रम व सरफराज अहमद, संजय सिंह यादव व विद्युत वरण महतो को भी रखा गया था। कमेटी की कई बैठकें भी हुई थी, जिसमें ड्राफ्ट को अंतिम रूप दिया गया था। मूलवासी व Jharkhand का स्थानीयता तय करने का प्रयास किया गया था। कमेटी ने अनुशंसा की थी कि तृतीय व चतुर्थ वर्ग की नौकरी को जिलावार किया जाए। स्थानीयता के लिए कट ऑफ डेट तय करने का प्रयास किया था, लेकिन सहमति नहीं बन पाई थी। 1932 खतियान से Jharkhand के जमशेदपुर में बड़ा संकट। Jharkhand में 1932 के खतियान को स्थानीयता का आधार बनाने की दशा में जमशेदपुर की बड़ी आबादी के सामने स्थानीयता का संकट पैदा हो जाएगा। सवाल यह है कि 103 वर्ष पुराने जमशेदपुर शहर की बड़ी आबादी को स्थानीयता कैसे मिलेगी? वजह जमशेदपुर का आधा से ज़्यादा हिस्सा टाटा लीज में आता है। लाखों लोग टाटा लीज एरिया में बसे हुए हैं, जो खुद सब लीज की ज़मीन पर हैं, जिनके पास मालिकाना अधिकार नहीं है। यही नहीं 107 बस्तियां ऐसी भी हैं जो टाटा लीज एरिया में पहले थी, अब टाटा लीज एरिया से बाहर भी हो चुकी है। ऐसे में वहां के लोगों की स्थानीयता कैसे प्रमाणित होगी, यह सवाल भी खड़ा होता है। Jharkhand में लागू 27 प्रतिशत आरक्षण केंद्र के नौकरी में पहले से। Jharkhand सरकार ने बुधवार को राज्य सरकार की नौकरियों में ओबीसी आरक्षण को 14 फीसदी से बढ़ाकर 27 फीसदी करने का फैसला किया है। सोरेन सरकार ने एससी, एसटी, पिछड़ा वर्ग, ओबीसी और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के सदस्यों के लिए सतहत्तर प्रतिशत आरक्षण देने का प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दे दी। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में कई और फैसलों के साथ ही ओबीसी आरक्षण को मौजूदा चौदह से बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत कर दिया गया। इसके साथ ही Hemant Soren के नेतृत्व वाली सरकार ने डोमिसाइल को भी तय करने के लिए उन्नीस सौ बत्तीस भूमि रिकॉर्ड का उपयोग करने के प्रस्ताव को अपनी मंजूरी दी है। चाईबासा में सेना के जवान ने शादी का झांसा देकर किया यौन शोषण। पांड्रासाली ओपी क्षेत्र की युवती से शादी का झांसा देकर यौन शोषण करने का मामला सामने आया है। न्यायालय के आदेश पर 12 सितंबर 2022 को पांड्रासाली ओपी प्रभारी द्वारा आरोपी के खिलाफ शादी का झांसा देकर यौन शोषण करने का मामला दर्ज किया गया है। ओपी में मामला दर्ज होने के बाद पुलिस ने बुधवार को पीड़िता की मेडिकल जांच कराने के लिए सदर अस्पताल भेज दिया है। आरोपी मुरुम तियू पांड्रासाली के खूटा गांव का रहने वाला है। पीड़िता ने शादी का झांसा देकर यौन शोषण करने का न्यायालय में शिकायतवाद दर्ज कराया था।
पाकुड़ के लिट्टीपाड़ा में डायरिया से आधा दर्जन लोग बीमार। डायरिया और मलेरिया का डेंजर जोन कहे जाने वाले लिट्टीपाड़ा प्रखंड में एक बार फिर डायरिया ने अपना पैर पसारना शुरू कर दिया है। ताज़ा मामला प्रखंड के सोनाधानी पंचायत के कलदम गांव का है, जहां डायरिया की चपेट में आने से गांव के आधा दर्जन लोग बीमार हो गए हैं। सूचना मिलते ही स्वास्थ्य विभाग द्वारा गांव में कैंप लगाकर लोगों का इलाज किया जा रहा है। मिली जानकारी के अनुसार कलदम के कर्मा टोली गांव से मंगलवार देर शाम को सूचना मिली है कि गांव के तीन व्यक्ति बीमार पड़ गए। सूचना मिलते ही स्वास्थ्य विभाग की टीम ने गांव पहुंचकर बीमारी से पीड़ित तीनों व्यक्ति को एम्बुलेंस द्वारा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया। राजभवन में आयोजित हुआ राज्य स्तरीय चित्रांकन प्रतियोगिता। कला को दर्शाने के लिए राजभवन में Jharkhand राज्य बाल कल्याण परिषद की ओर से राज्य स्तरीय चित्रांकन प्रतियोगिता आयोजित किया गया, जहां बच्चों ने अपनी क्रिएटिविटी दिखाई। मौके पर राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि इस प्रतियोगिता में बच्चों ने भाग लेकर उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है तथा अपनी इन्होंने प्रतिभा से सबको प्रभावित किया। उन्होंने कहा कि इस प्रतियोगिता में बहुत छोटे-छोटे बच्चों को भाग लेते देख बहुत प्रसन्नता हो रही है। उन्होंने अपने अंदर निहित कला को प्रदर्शित किया। हाई कोर्ट के वकील राजीव कुमार केस की सीआईडी करेगी जांच। हाई कोर्ट के अधिवक्ता राजीव कुमार सहित अन्य के खिलाफ एससी एसटी थाना में 16 अगस्त 2022 को दर्ज केस सीआईडी को ट्रांसफर होगा। इसकी अनुशंसा रांची पुलिस ने पुलिस और सीआईडी मुख्यालय से की है। सीआईडी जल्द केस टेक ओवर कर अनुसंधान शुरू कर सकती है। एससी एसटी थाने में केस मीठा हेहल निवासी दीपक कच्छप की शिकायत पर दर्ज हुआ था। शिकायतकर्ता ने बताया था कि उसके परदादा द्वारा प्लॉट संख्या 926 और 616 में कुल 2.20 एकड़ जमीन खरीदी गई थी, लेकिन खतियानी रैयत के उत्तराधिकारी अली असगर व अनिल कुमार ने पूर्व में बेची गई जमीन को साजिश के तहत गलत कुर्सीनामा बनाकर बेच दिया। इंडियन क्रिकेट टीम के हर मैच का मोराबादी में होगा लाइव प्रसारण। रांची में क्रिकेट प्रेमियों को देखते हुए नगर निगम ने एक नई पहल की है। रांची नगर निगम के द्वारा अब इंडियन क्रिकेट टीम के हर मैच का लाइव प्रसारण मोराबादी में लगे 11 स्क्रीन पर किया जाएगा। इसकी शुरुआत टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैच से होगी। मौसम खराब रहने पर लाइव प्रसारण नहीं किया जाएगा। निगम का कहना है कि एशिया कप में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए मैच का लाइव प्रसारण किया गया था। मोराबादी में हजारों लोग जमा हुए थे। शहर में क्रिकेट को लेकर लोगों में काफ़ी उत्साह है। खेल को बढ़ावा और लोगों के मनोरंजन को देखते हुए इसकी शुरुआती की जा रही है।
नेत्रहीन दुष्कर्म पीड़िता के नाम पर 10 लाख फिक्स डिपॉजिट कराने का निर्देश। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस एस के द्विवेदी के अदालत में दुष्कर्म पीड़िता नेत्रहीन युवती के गर्भपात को लेकर दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने कहा है कि रिम्स की रिपोर्ट के आधार पर अब गर्भपात कराना उचित नहीं है। ऐसे में मुआवजे के रूप में युवती के नाम पर 10 लाख रुपए फिक्स डिपॉजिट कराने का निर्देश दिया। अदालत ने कहा है कि उक्त राशि निचली अदालत द्वारा मुआवजा देने के आदेश से अलग होगी। रांची उपायुक्त पीड़िता के पिता के कहने के अनुसार राष्ट्रीय बैंक में खाता खुलवाएंगे। जच्चा और बच्चा दोनों की देखभाल सरकार करेगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.